आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ बहुत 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 पॉपुलर सबका फेवरेट लच्छा पराठा। वही लच्छा पराठा जिसमें होती है ढेर सारी लेयर्स, यानी परतों वाला पराठा, वो बिल्कुल हलवाई स्टाइल, शादी वाला जो होता है ना, लच्छे वाला पराठा जो तंदूर में सिक कर आता है और ढेर सारी परतें होती है। आज हम बनाएंगे, लेकिन ख़ास बात ये है कि हम बनाएंगे इसे बिना मैदा के, यानी गेहूं के आटे का लच्छा पराठा। और ऐसा पराठा कि आप परतें गिनते गिनते थक जाएंगे, लेकिन परतें गिन नहीं पाएंगे, इतनी सारी इसमें लेयर्स बनने वाली है।
Hey guys, welcome back to my channel Mahakta Zayka. कैसे हैं आप सब? होप सो आप सभी बहुत अच्छे होंगे।
चलिए शुरू करते हैं। गेहूं का लच्छा पराठा बनाने के लिए एक बड़ा सा बर्तन लेंगे, उसमें लेंगे दो से तीन कप आटा। ये बिल्कुल सिंपल आटा है जिससे हम रोटी बनाते हैं। इसमें हम डालेंगे अजवाइन और salt. यहाँ अजवाइन ऑप्शनल है, यहाँ मैंने टेस्ट के लिए अजवाइन का यूज़ किया है। यहाँ अब इसमें हम ऐड करेंगे दो चम्मच देसी घी। आप चाहें तो ऑयल भी डाल सकते हैं, पर घी में ही पराठे का स्वाद बहुत ही अच्छा लगता है। अब ये सभी डाल के हम बहुत अच्छे से मसल लेंगे। घी में नमक और आटा डालकर अच्छे से मिक्स करना बहुत ज़रूरी है, तभी वो लेयर और खस्तापन आता है। अब हम इसमें पानी डालकर आटा लगाएंगे। पानी थोड़ा-थोड़ा डालकर आटा लगाना है, तभी अपन एक साथ आट-, पानी डाल देंगे तो आटा सही से नहीं लगेगा, तो थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर आटा लगाना है। आप चाहें तो यहाँ मैदे का भी यूज़ कर सकते हैं, पर हम हेल्दी बना रहे हैं तो गेहूं का आटा लगाया है। इसे पंद्रह बीस मिनट के लिए हमें छोड़ देना है। पंद्रह बीस मिनट छोड़ने से आटा गल जाएगा और फिर इसे अच्छे से मसल के एकदम अच्छा कर देंगे। बिल्कुल मीडियम सॉफ्ट आटा हमें इसके लिए चाहिए। हम पंद्रह बीस मिनट रखेंगे और मसलेंगे तो उससे खिंचाव यानी कि इलास्टिसिटी आ जाएगी। फिर एक बड़े साइज़ का बॉल लेना है। रोटी से हमें थोड़ा बड़ा साइज़ का बॉल लेना होता है इसके लिए। फिर हम इसकी रोटी बेल लेंगे। यहाँ हमें एकदम पतली रोटी इसकी बनानी है। थोड़ा सा सूखा आटा डस्ट करते जाएंगे और इसकी बड़ी सी रोटी बेल लेंगे। यहाँ हमने साइज़ भी बड़ा लिया था लोई का, आटे की लोई जो ली थी एकदम बड़ी साइज़ की। तो हम जितना बड़ा इस रोटी को बेलेंगे उतनी ही अच्छी हमारी परतें बनेगी। और उतना मतलब हमें इसे, इसकी जो थिकनेस है बहुत ही कम रखनी है, एकदम पतला, जितना पतला बेल पाएँ उतना पतला हमें इसे बेलना है। हमने इसका बहुत बड़ी साइज़ की रोटी बना ली है।
अब यहाँ हम एक पिज़्ज़ा कटर या नाइफ़ कटर की हेल्प से इसके मतलब लंबे लंबे से कट्स लगा लिए हैं। आपके पास जो भी अवेलेबल हो, पिज़्ज़ा कटर नहीं हो तो आप नाइफ़ की हेल्प से भी इसके लंबे और पतले पतले कट्स लगाने हैं। बिल्कुल पतले कट, जितने पतले कट लगाएंगे उतना ही हमारे पराठे में लेयर्स अच्छी आएगी। तो बिल्कुल पतले पतले से मैंने यहाँ कट्स लगा लिए हैं। ये पतले पतले कट्स पूरी रोटी में लगा लिए हैं। एक चीज़ बता रही हूँ, इसके लिए जो यहाँ हमने डाला है ढेर सारा घी। आप चाहें तो घी और आटे के मिक्सचर, आटे को मिक्स करके भी रख सकते हैं, या मैंने डायरेक्टली अप्लाई किया है। आप चाहें तो मिक्सचर बना के भी इस पर अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ मैंने घी अप्लाई कर दिया है और उस पर सूखा आटा डस्ट कर लिया है। इसको अच्छे से स्प्रेड कर देंगे, पूरी उस पर रोटी पे स्प्रेड कर दिया है मैंने। यहाँ घी का यूज़ करेंगे तो ही पराठे का स्वाद बहुत अच्छा आएगा। अब इतना सारा आप बोलेंगे घी लगा दिया, पर जो लच्छा पराठा है वो हम कभी-कभी खाते हैं और घी तो घी से ही उसका खस्तापन और घी से ही उसकी लेयर्स आएगी। तो बहुत सारा घी इसमें हमें लगाना रहेगा। फिर घी लगाकर हमने इसकी परतों को एक नाइफ़ की हेल्प से एक के ऊपर एक रोल कर देंगे। ये देखिए किस तरह से हमने रोल किया है। और आटे को हमने बिल्कुल अच्छे से मसल लिया, तो खींच खींच के इसको जितना हम खींच पाएँ उतना खींच के इसको फैला लेना है और उसकी लोई बना लेनी है। फिर अब इसे हम इनको हाथ की हेल्प से जितना हम इसको फैला पाएंगे उतना हमने इस पराठे की लोई को फैला लिया है। फिर हमें इसे बहुत ही हल्के हाथ से बेलना है, बिल्कुल हल्के हाथ से बेलना है, तभी आपकी परतें निकल पाएगी। अगर आपने हल्के हाथ से नहीं बेला तो वो परतें एकदम से लोई मिक्स हो जाएगी और प्रॉपर इसकी जो परतें हैं वो नहीं निकल पाएगी। इसे फैला लिया है बहुत अच्छे से। जितना हम इस पराठे को बड़ा कर सकते हैं उतना हम इस पराठे को बड़ा कर लेंगे। थोड़ी सी आ, मोटा ही रहेगा। नॉर्मल रोटी की साइज़ जो होती है, रोटी एकदम पतली बनाते हैं हम, लेकिन ये थोड़ी मोटी बनेगी। ये लीजिए, तैयार है हमारा पराठा, बेल के तैयार कर लिया है। अब इसको गरम तवे पे हमने डाल दिया है। आयरन का नॉर्मल तवा है, उसी पे हम बना रहे हैं आज पराठा।
इसे घुमाते जाएंगे, थोड़ा थोड़ा सा इसको घुमाते जाएंगे और सेक लेंगे। फिर पलट लिया है पराठे को हमने, दोनों साइड से अच्छे से सेक लेंगे। इसकी जो आंच है मीडियम टू लो चाहिए, लो टू मीडियम चाहिए, बहुत ज़्यादा हाई फ्लेम पे हमें नहीं सेकना है, क्योंकि अगर हाई फ्लेम पे सेकेंगे तो लच्छा पराठा अंदर से कच्चा रह जाएगा और प्रॉपरली सेक नहीं पाएगा। इसे हम उलट पुलट कर सेक लेंगे। ये देखिए अभी से इसकी परतें आपको नज़र आ रही होगी। जब हम इसे सेक लेंगे और ठंडा होगा तो बहुत सारी इसमें से परतें निकल कर आएगी। देख सकते हैं आप इसको, इसमें बहुत सारी लेयर्स आपको नज़र आ रही है ना। जब आपको इकट्ठे पराठे बनाने हो ज़्यादा तो आप बनाकर इसकी लोइयाँ फ्रिज में सेट करने के लिए रख दें और जब बनाना हो तब बनाएं तो और भी अच्छे पराठे बनेंगे। अब इसको दोनों साइड से हमने सेक लिया है। ये देखिए, वाओ कितनी प्यारी सी लेयर्स आई है इसमें। देखिए अभी से लेयर्स निकलने लगी है, पूरा सिक जाएगा तो बहुत ही अच्छी लेयर बन के आएगी इसमें। ये देखिए एकदम करारा सा हो गया है ना। अब इस स्टेज पे अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा घी। अब लच्छा पराठा है तो घी तो बनता ही है, तो लच्छा पराठे में हम घी लगाएंगे ऊपर। आप चाहें तो ऑयल भी लगा सकते हैं, पर जो घी में जो स्वाद है ऑयल में नहीं आएगा। लच्छा पराठा है तो घी का ही टेस्ट अच्छा आएगा। तो घी अच्छे से फैला लीजिए और उलट पलट कर सेक लीजिए। ये देखिए क्लोज़अप बताती हूँ। वाओ, बहुत प्यारी लेयर्स आई है। इसे आप दाल मखानी के साथ या किसी भी सब्ज़ी के साथ, कोई भी ग्रेवी वाली सब्ज़ी के साथ, जिसके साथ आप मन चाहें उसके साथ लच्छा पराठा सर्व कीजिए। तो देखा ना कितना आसान है लच्छा पराठा घर पर बनाना। बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल हलवाई जैसा रस लच्छा पराठा बनकर तैयार हुआ है। पास से देख सकते हैं, वाओ कितनी अच्छी परतें खुली है इसमें। देखिए आप, बिल्कुल करारा लच्छा पराठा, मतलब मैदे वाले पराठे से भी ज़्यादा करारा गेहूं का लच्छा पराठा बना है।
अगर पसंद आ रहा है तो आप भी ज़रूर से ट्राई कीजिए ये रेसिपी। और अगर अच्छी लगती है आपको रेसिपी तो अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ भी ज़रूर से शेयर कीजिए ताकि वो भी इतना अच्छी रेसिपी बना पाएँ। फिर से मिलते हैं नए वीडियो में नई रेसिपी के साथ। Till then try my recipe. Take care, bye bye, stay tune for new upcoming uploads.